जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित, और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने एक बहुत अच्छी रैली लोअर लेवल से दिखाई है, कल हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, वर्ल्ड मार्केट से किस तरीके से क्यूज़ मिल रहे हैं, ऑप्शन चेन डेटा क्या बन रहा है, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग फोर थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ हम जो आज डिस्कस करने वाले हैं वो है इम्पॉर्टेंट चीज़ वर्ल्ड मार्केट को लेकर। इस वक्त अगर आप देखें, हमारे मार्केट ने आज पूरी तरीके से किसी भी ग्लोबल मार्केट को आउट परफॉर्म किया है, क्योंकि अगर आप देखें डाउ दो दिन में हज़ार पॉइंट से ज़्यादा गिर चुका है, नैस्डैक तीन सौ चार सौ पॉइंट गिर चुका है, और उसके बावजूद अभी भी अगर आप देखें उनके फ्यूचर्स लगभग फ्लैट कारोबार कर रहे हैं। आइदर आपको पता है हमारा मार्केट जनरली क्या करता है, प्रीएम्प्टिव जो है वो मूव दे देता है। जैसे अगर आज स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग हुई है, specially Nifty and bank Nifty में आखिरी आधे घंटे में बहुत स्ट्रॉन्ग मूव हमें आता हुआ दिखाई दिया है, तो there is a probability कि अमेरिकन मार्केट्स में भी एक स्ट्रॉन्ग मतलब अच्छा कारोबार हमें देखने को मिले आज के दिन। उस चीज़ को हमारा मार्केट प्रीएम्प्ट करने की पहले से कोशिश करता है, चेष्टा करता है, तो इस वजह से हमें एक अच्छा मोमेंटम अमेरिका में भी देखने को मिलता है। बट अगर आज भी अमेरिकन मार्केट्स में ख़राब कारोबार होता है, आज भी अमेरिकन मार्केट्स गिरते हैं, then there is a good chance कि हमें जो लॉन्ग्स हैं वो ट्रैप होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो अभी अमेरिकन मार्केट्स के ऊपर बहुत निर्भर करेगा कि किस तरीके से ट्रेड आज के दिन हमें होता हुआ दिखाई देता है। आज मैं टेलीग्राम ग्रुप पे ज़्यादा एक्टिव नहीं था, पर्सनल ट्रेड ग्रुप में हमने पहले पुट दिया था बैंक निफ्टी का, then there is a call trade in bank Nifty, और दोनों में ही ज़बरदस्त प्रॉफिट अपने को होता हुआ दिखाई दिया है। तो आप लोगों ने अभी तक पर्सनल ट्रेड ग्रुप ज्वाइन नहीं किया, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, you can always join the group. बाकी अगर आप बात करें हमारे लेवल्स की, तो देखिए मार्केट ने आज बाउंस कहाँ से लिया, जो इंपॉर्टेंट लेवल कल भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा था, that level was around 17,350। क्यों इंपॉर्टेंट था? क्योंकि 17,350 पे था हमारा निफ्टी का 20 day exponential moving average. 20 day exponential moving average जो है वो निफ्टी का हमारा जो है 17,350 के आसपास था। और अगर आप इस एरिया को देखते हैं जहां से मार्केट ने आज बाउंस लिया है, इस एरिया पे जो है डिमांड हमने प्रीवियस टाइम फ्रेम पर भी, मतलब पिछले कुछ दिनों में भी एक्सपेक्ट करी है, देखी है हम लोगों ने कि यहाँ पे डिमांड आती है, क्योंकि जहाँ पे जब भी सेलिंग का अटेम्प्ट होता था मार्केट जो है वो हाई क्लोज देता था, सेलिंग का अटेम्प्ट होता था मार्केट हाई क्लोज देता था, सेलिंग का अटेम्प्ट हुआ मार्केट ने हाई क्लोज दिया। तो तीन से चार इस एरिया पे सेलिंग अटेम्प्ट हुए थे, बट इस एरिया पे स्ट्रॉन्ग डिमांड थी, इस वजह से प्राइस ने जो है अप ट्रेंड कंटिन्यू करा। अब जब रिटेस्ट करके ये फर्स्ट टाइम इधर आया तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जो है हमें आती हुई दिखाई दी है। वॉलेटिलिटी थी बट मार्केट ने क्लोजिंग स्ट्रॉन्ग दी है, ये एक सर्टेनली एक वेरी गुड साइन है अगर आप आगे चलते हुए बात करते हैं तो। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि 17,350 एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है।
अब अगर आपको शॉर्ट करना है मार्केट को, पोजिशनली मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, तो जब तक 17,350 का लेवल निफ्टी में, बैंक निफ्टी में 37,900 का लेवल बैंक निफ्टी में जब तक नहीं टूटता है, हम लोग एग्रेसिवली और पोजिशनल शॉर्ट यहाँ पे नहीं जा सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ अपने को समझनी होगी। ग्लोबल क्यूज़ अब बिल्कुल ही ख़राब हो जाते हैं तब तो खैर सिचुएशन ही अलग हो जाएगी, क्योंकि अभी भी अगर आप देखें क्रूड ऑयल 97 के आसपास है, कुछ इसमें रिलीफ नहीं है। डॉलर इंडेक्स 109 के आसपास अभी भी चल रहा है, तो 109 के आसपास का डॉलर सर्टेनली इक्विटी मार्केट्स के लिए एक बड़ा नेगेटिव है। तो आज रात को जब अमेरिकन मार्केट्स ओपन होंगे उसके बाद डॉलर किस तरीके से रिएक्ट करता है वो देखना इंपॉर्टेंट होगा। बट आज के दिन जो सबसे बड़ा पॉजिटिव था हमारे मार्केट के लिए भी, जिसने हमारे मार्केट को एक सहारा दिया और सपोर्ट दिया, जब डॉलर की स्ट्रेंथ के साथ, मतलब पूरी दुनिया में डॉलर की वीकनेस जो है, मतलब डॉलर की जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज़ हो रही है, और साथ में जितने भी करेंसीज हैं जैसे युआन हो गया, येन हो गया, यूरो हो गया, उन सब की वीकनेस जो है वो बढ़ती जा रही है, ठीक है। उसके बावजूद जो है हम लोगों को इंडियन रुपीज़ में आज उतना डिप्रिसिएशन नहीं दिखाई दिया, बल्कि फ्लैट कारोबारी दिखाई दिया, which shows the strength of Indian rupee. और ये इकोनॉमी वाइज भी बहुत बेटर है, इकोनॉमी वाइज भी एक अच्छी खबर है, and I would not be surprise to see positive inflows of the F Is in the next few days. तो ये देखना इंपॉर्टेंट होगा कि जितना स्ट्रॉन्ग रुपी रहता है वो सर्टेनली हमारे लिए बेटर होगा। तो अमेरिकन मार्केट पे एक नज़र रखनी होगी। आज अगर दोबारा से अमेरिकन मार्केट्स गिरते हैं तो वो सर्टेनली एक बड़ा नेगेटिव होगा, बट जिस हिसाब से क्लोजिंग हुई है वो काफ़ी अच्छी हुई है अगर आप ओवरऑल पिक्चर में बात करते हैं तो। अब कल के लिए हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, प्लान कर सकते हैं, ये चीज़ अपने को ध्यान में रखना होगा। देखो आज मार्केट ने क्या किया, 17,350 पे खुला, शार्प रिकवरी दी, शार्प रिकवरी देने के बाद डिप आया, एग्जैक्ट सीपीआर लेवल जो 410 वाला था वहां से मार्केट ने बाउंस लिया, एंड then उसके बाद 200 ईए में अराउंड 600 के आसपास हमें आता हुआ दिखाई दिया। सेम चीज़ बैंक निफ्टी में भी हुई, फर्स्ट हाफ में एक शार्प रैली आई, देन डबल बॉटम बना के ब्रेकआउट दिया इस डबल बॉटम का, एंड ऊपर की साइड में स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग, जो गैप है वो फिल होता हुआ हमें बैंक निफ्टी में सर्टेनली दिखाई दिया। निफ्टी में अभी भी गैप फिलिंग जो है वो पेंडिंग है, अराउंड 722 के आसपास ये गैप फिलिंग पूरी होती हुई हमें दिखाई देगी। बट अच्छी चीज़ क्या है, वॉल्यूम्स। अगर आप वॉल्यूम्स देखते हैं तो वॉल्यूम्स बहुत अच्छे आखिरी के पंद्रह बीस मिनटों में हमें आते हुए दिखाई दिया, which shows the confidence of the bulls. अब डेटा किस हिसाब से बन रहा है वो चीज़ देखना इंपॉर्टेंट होगा। तो डेटा अगर मैं लगाता हूँ सबसे पहले, तो निफ्टी का डेटा अगर मैं लगाता हूँ 0.86 का पीसीआर है, 18,000 massive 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 call writing का एरिया है। उसके अलावा अगर आप देखो तो कॉल राइटर आज थोड़ा बैकफुट पे गया है, मतलब पुट राइटर आया है, साथ में कॉल राइटर कोई एग्रेसिव पोजीशन बना के नहीं खड़ा हुआ है। अगर आप 17,600 को हटा देते हो तो, तो 17,600 मेक और ब्रेक लेवल है कल के लिए। 17,600 के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन करता है देन कोई कॉल राइटर खड़ा नहीं है उतनी एग्रेसिव पोजीशन बना के सत्रह हज़ार आठ सौ और नौ सौ पे अगर हम ओवरऑल पिक्चर को देखते हैं तो निफ्टी के अंदर, ठीक है। तो निफ्टी का अब लेवल अगर हम डिसाइड करते हैं जहाँ पे हमें बाय करना है, वो लेवल मेरे लिए होगा that is around seventeen thousand six hundred and thirty का। सत्रह हज़ार छः सौ तीस का लेवल अगर निफ्टी ब्रेक करता है देन मैं बाय करने की कोशिश करूंगा। पहला मेरा टारगेट होगा अराउंड sixteen seventeen thousand six hundred and ninety का। दूसरा टारगेट होगा गैप का, that would be around seventeen thousand seven hundred and thirty का। अगर सेवन थर्टी ब्रेक हो जाता है देन हम लोग दोबारा से एंट्री ले सकते हैं, टारगेट होगा अराउंड सत्रह हज़ार आठ सौ दस का। ये टारगेट्स के लिए हम लोग निफ्टी को बाय कर सकते हैं। शॉर्ट अपने को कहाँ पे करना है, अगर निफ्टी में सत्रह हज़ार पाँच सौ पच्चीस का लेवल टूट जाता है तो हम एक शॉर्ट अटेम्प्ट ले सकते हैं। पहला टारगेट जो अपने को मिलेगा दैट वुड बी अराउंड सत्रह हज़ार चार सौ का। दूसरा टारगेट जो अपने को मिलेगा दैट वुड बी अराउंड सत्रह हज़ार तीन सौ पच्चीस का। ये टारगेट्स के लिए हम लोग निफ्टी को शॉर्ट भी कर सकते हैं। बैंक निफ्टी की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो देखिए बैंक निफ्टी में भी पिक्चर क्लियर है। अगर मैं बैंक निफ्टी की यहाँ पे बात करता हूँ डेटा वाइज, अगर मैं बैंक निफ्टी को यहाँ पे लगाता हूँ तो इसमें एक चीज़ क्लियर दिखाई दे रही है, जो कल एग्रेसिव कॉल राइटिंग हुई थी आज उतनी ही एग्रेसिव पुट राइटिंग हुई है। उसके बावजूद पुट कॉल रेशियो अभी भी 0.85 है, न्यूट्रल जोन में है, which is a good thing. तो अभी भी सिस्टम में स्पेशली बैंक निफ्टी में काफ़ी शॉर्ट्स भरे हुए हैं। तो ये शॉर्ट्स जिसकी वजह से हमें आज बैंक निफ्टी में अच्छी शॉर्ट कवरिंग देखने को मिली, कल भी शॉर्ट कवरिंग को फ्यूल कर सकते हैं अगर मार्केट कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स के ऊपर सस्टेन करता है तो। तो वो सस्टेन वाले कौन से लेवल्स होंगे? सबसे पहला और इंपॉर्टेंट लेवल तो मेरे लिए यही है जहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ है, उससे मैं थोड़ी ऊपर के लेवल्स लेता हूँ, लेवरेज लेता हूँ thirty eight thousand nine hundred का, ठीक है। मार्केट क्लोज प्रोविजनली अगर आप देखें तो thirty eight thousand seven hundred के ऊपर हुआ है, तो thirty eight thousand nine hundred, thirty eight thousand eight fifty ये लेवल्स के ऊपर अगर बैंक निफ्टी सस्टेन करता है थर्टी एट एट फिफ्टी के ऊपर कल अगर गैप अप होता है तो then that would be the best case scenario. पहला टारगेट जो हम लेके चलेंगे उनतालीस हज़ार एक सौ का, थर्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड का लेके चलेंगे। दूसरा टारगेट जो हम लेके चल सकते हैं that would be around thirty nine three hundred का। ये दो टारगेट्स के लिए हम बैंक निफ्टी को लॉन्ग कर सकते हैं। अगर आप बैंक निफ्टी को लॉन्ग करना चाहते हैं तो इंपॉर्टेंट लेवल्स आपको वॉच आउट करने चाहिए। डाउन साइड की बात करते हैं तो बैंक निफ्टी को आपको शॉर्ट कहाँ पे करना है? मेरे हिसाब से बैंक्स को आपको शॉर्ट करना है अराउंड थर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड के नीचे। थर्टी एट फाइव हंड्रेड के नीचे अगर मार्केट ड्रिफ्ट करता है देन आप बैंक निफ्टी को शॉर्ट कर सकते हैं। पहला टारगेट जो अपने को मिलेगा that would be around thirty eight thousand three hundred का। थर्टी एट थाउजेंड थ्री हंड्रेड के नीचे अगर बैंक निफ्टी ड्रिफ्ट करता है देन हम लोगों को थर्टी एट थाउजेंड वन हंड्रेड तक के लेवल्स जो है दोबारा से एक बार के लिए रिविजिट होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ये दो लेवल्स को आपको वॉच आउट करके रखना है ऑन द डाउन साइड में। तो यही चीज़ है। लेट्स सी मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करता है, वर्ल्ड मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करते हैं और उसके बाद अपने मार्केट में क्या स्ट्रेंथ रहती है जो आज मार्केट ने शो करी है, या फिर दोबारा से एक सेल ऑफ का सेशन अपने को देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।